कि कि के रहें कशमीर फाइस टेक्स-free करो अरे YouTube पे डाल दो free-free हो जाएगी टेक्स-free क्यों करा रहे हो इतना ही तुमको शौक्लत है पहाल विभेज को डेक्श संद्धर सारी पिक्चर फ्री है सारे देख लेंगे कि दिन के अंदर टैक्स फ्री की क्या जूरूरत है यूट्यूब पे क्यों इडल ये सब बंद करो दिमाग खोल के कि सारे जने बीजे पी छोड़के आम आदमी पार्टी में आ जाओ क्या कश्मीर फाइल्स टैक्स फ्री करो और पीछे से दो जने कह रहे थे दारू की दुकाने बंद करो अब इनको भी नहीं पता आज नारे किस चीज के लगाने ओपर से आया तो था उपर से आया तो था तो दो जने कह रहे थे दारू की दुकान बंद करो आगे वाले कह रहे आज कश्मीर वाला नारा लगाना है तो जैसे रैलियां होती है उसमें कुछ टीवी वाले माइक लगा देते हैं कि हाँ जी किसलिए आयो तो वो यू यू देखता है किसलिए क्या हाल बना दिया इस लिए थोड़ी राजनी ते माय थे एक पिक्चर आई थी बंटी और बबली उस पिक्चर में एक सीन था कुछ लोग एक नेता के घर के सामने जाते हैं हमारी मांगे पूरी करो हमारी मांगे पूरी करो नेता बाहर आता है क्या मांगे हैं तो सारी दूसरी की तरफ इनको पता ही नहीं क्या मांगे आज सारे देश की सारी भारते जंता पार्टी एक पिक्चर के पोस्टर लगा रही है गली गली में जाकर पूरी सारी भारते जंता पार्टी देश में एक पिक्चर के पोस्टर लगा रही है आठ साल केंद्र सरकार चलाने के बाद अगर किसी देश के प्रधान मंत्री को विवेक अगनी होत्री के चर्णों में शरण लेनी पड़े तो इसका मतलब उस प्रधान मंत्री ने आठ साल में कोई काम नहीं किया अगर किसी प्रधान मंत्री को कह रहे हैं कश्मीर फाइल्स टैक्स फ्री करो अरे यूट्यूब पे डाल दो फ्री फ्री हो जाएगी टैक्स फ्री क्यों करा रहे हो इतना ही तुमको शौक है विवेक अगनी होत्री को बोलो यूट्यूब पे डाल देगा सारी पिक्चर फ्री है सारे जोने देख लेंगे कि दिन के अंदर टैक्स फ्री की क्या जरूरत है यूट्यूब पे क्यों नहीं डल कल एक मैंने अख़ खटर साब के खटर साब देखो यह फ्री में कर रहा है इसको बोलो टिकेट लेके करेगा भाई साब कश्मीरों कश्मीरी पंडितों के नाम पे कोई कुछ लोग करोडों करोडों रुपए कमा रहे हैं और तुम लोगों को पोस्टर लगाने का काम दे दिया क्या कर रहे हो करोडों कमा गया कश्मीरी पंडितों के नाम पे करोडों कमा गया और तुम लोग पोस्टर लगाते रहे हैं क्या हाल बना दिया तुम लोगों का यार आंखे खोलो तुम लोग भेड़ बक्रियों के तरह हांक रखा है पुरे बीजेपी वालों को भेड़ बक्रियों के तरह हांक रहे हैं एक दिन बोले तीन काक्रिशी कानून लेके आए हैं बहुत शान्दार हैं और फिर नीचे मेसेज आया भी सारे जने तारीफ करो मोदी जी कि सारे बोले वाह मोदी जी वाह क्या मास्टर स्ट्रोक है और मेरे को याद है इसी सदन के अंदर इन लोगों ने उन तीनों कानून की खुब तारीफ की थी बोले क्या मास्टर स्ट्रोक है और क्या शांदार का इन्होंने का वाह मोधी जी वाह क्या तीनों कानून खराब थे आपने वापस ले लिए देश को बचा लिया क्या मास्टर स्ट्रों इस क्या हाल बना दिया आप लोगों का यार फिर थोड़े दिन बात बोले भई दारू की दुकानों के खिलाफ करो फिर सारे जने दारू की दुकान बंद करो दारू की अब दारू ठीक हो गई अब दिल्ली में आज कल तो शोर नहीं करते हैं तुम लोग आप कश्मीर फाइल आ गई पहले क्रिशी कानों रोज काम दे रखा है तुमको कुछ ना कुछ उपर से आ जाता है काम दे रखा है आप दारू की दुकाने मेरा एक ही निवेदन है मेरे बीजेबी के साथियों से आप तो अपनी हो आप तो सबब मेरे छोटे भाई बड़े भाई विदुरी साब तो बड़े भाई है मेरे आप तो सारे अपनी हो यार थोड़ा सा देश के बारे में सोचो यार थोड़ा देश के बारे में सोचो आपको आपके बच्चों को नौकरी दी आपके घर में कोई खाने पिने का इंतिजाम करा आपकी बिजली का इंतिजाम करा केजरी वाल काम आता है आपके आपके भी घर के बिजली फ्रीक रखी है दिल्ली के बारा लाख बच्चों को नौकरी दीए मैंने स्कूल ठीक कर दीए अस्पदाल ठीक कर दिये आपके घर में कोई बिमारों केजरी वाल दवाई पहुचाता है मोधी दवाई नहीं पहुचाता केजरी वाल काम आया मैं बीजेपी के सारे कारे करता हो से कहना चाता हूं थोड़ा सा दिमाग खोलो बीजेपी के सारे सपोर्टर्स को कहना चाता हू थोड़ा सा दिमाग खोलो ये भेड चाल बंद करो भेड बक्रियों के तरह हां करें ये आपको ये सब बंद करो दिमाग खोल के सारे जने बीजे पी छोड़ के आमादमी पार्टी में आ जाओ आपको आपको इज्जत मिलेगी सम्मान मिलेगा आपसे कता ही जुटे नारे निलेगवाएंगे राष्ट निर्मान में आपको साथ लेंगे हम राष्ट निर्मान करेंगे आपके साथ मेंगे ये पोस्टर भी नहीं लगवाएंगे जुटी फिल्मों के और जो भी करना हो कम स अच्छे आदमी हो, कुछ करने आये थे राजनीते में, कहां पिक्चर के पोस्टर और प्रोमोशन करने में लगा दिया। कल अलजी साब की स्पीच पूरे देश ने सुनी। अलजी साब को एक तरह से केंदर सरकार का नुमाइंदा माना जाता है। अलजी साब ने भी हमारी सरकार के कितनी तारीफ करी। पचास परसेंट जीडीपी पांच साल के अंदर बढ़ गया, भारत में आज तक कभी किसी राज्य का नहीं बढ़ गया। इतने शांदार काम दिल्ली सरकार ने की हैं कि केंदर सरकार द्वारा नियुक्त अलजी साब ने भी दूसरी सरकार की, आम आदमी पार्टी की सरकार की भुरी भुरी शब्दों में तारीफ की। मैं एलजी साहब को बहुत बहुत शुक्रियादा करना चाहता हूँ और इस धन्यवाद प्रिस्ताव का समर्धन करता हूँ